मेरी प्यारी सभी यूटूब फेमेली, आज मैं आप लोगों को आलू और साबुदाना की नई रेशेपी बना कर बताने वाली हूँ, बहुत ही आसान तरीके से और मैं इस वीडियो में इतना सरल और आसान तरीके से सेर करने वाली हूँ कि हर एक चीज आपको बारीकी से बता जिसे देखने के बाद अगर आप पहली बार भी आलू और साबुदाना के पापड बनाने जा रहे हैं तो एक बार में ही परफेक्ट तरीके से बन कर तयार हो जाएंगे, बस वीडियो को आप एक बार पूरा देख लीजे, अच्छे से समझ लीजे, बिलकुल देशी तरीक से मैं समझाने वाली हूँ, वीडियो को बिलकुल भी इसकीप मत किजिएगा, नहीं तो कुछ न कुछ छूड जाएगा, और फिर आपकी रेशेपी अच्छी नहीं बनेगी, तो चलिए आज के जो हमारे आलू और साबुदाना के मसाला पापड कैसे बनाते हैं, हम लोग द पापड को मिक्स करके बनाना है, मैं इस में यहाँ पर लिया है 2 किलो आलू, तीन आलू के 5 आलू के तो पापड हमने कई बार बना कर ठ्राई किये है, मतलब देखे है, लेकिन आज हमें स्टोर करने के लिए पापड बनाना है, तो हमें कोण्टीемся, इसकी बढ़ाना होगा, तो यहां पर मैंने दो किलो आलू लिये है और एक गिलास लिया है साबू दाना जो की आलू और साबू दाना के हमें मिक्स करके पापड बनाना है उसकी सारी प्रोसेस मैं इस वीडियो में सेयर करने वाली हूँ तो दो किलो आलू में हमें एक गिलास साबू दाना डालना होगा तो साबू दाने को सबसे पहले हमें एक कटोरे में डाल लेना है और कटोरे में डालने के बाद हमें इसमें पानी डाल देना है लगबग आदा लिटर मतलब पूरा हमारा साबू दाना डूब जाना चाहिए और एक उंगली उपर हमारा पानी रहना चाहिए ताकि फूलने के बाद में हमारा पानी पूरा सोख ले साबू दाना तो इतना हमें पानी डाल देना है मतलब एक उंगली हमारी डूब जाना चाहिए इतना पानी हमें डालना है और इसे हमें चार से पाज घंटे के लिए साबू दाने को ढखकर रख देना है अब हमें एक कुकर लेना है और जो हमने आलू लिया है आलू को सारे कुकर में डाल लेना है क्योंकि आज हमें आलू उबाल कर हमें पापड बनाना है तो कूकर में सारी आलू डालने के बाद में इसमें भी हमें पानी उतना ही डालना है जितना की हमारी आलू पूरी डूब जाए मतलब पूरी आलू हमारी पानी में डूब जाना चाहिए इतना पानी हमें डाल देना है और उसके बाद हमें लगा देना है कूकर का धकन और ढकन लगाने के बाद में हमें इसकी तेज आच पे तीन सिटी लगा देना है बस तीन सिटी लगाने के बाद में हमें गेस बंद कर देना है और इसे ठंडा होने देना है ठंडा होने के बाद में हमें इसे खोल लेना है कुकर को और कुकर को खोलने के बाद में एक दुसरा हमें कटोरा या कोई भी बरतन हमें ले लेना है और जो हमने आलू इसमें उबाल कर रखी है उसे हमें दूसरे कटोरे में निकाल लेना है तो देखिए हमारी आलू किस तरीके से उबल चुकी है मतलब पूरे इसके छिलके छोड़ दिये है आलू ने तो हमें दूसरे कटोरे में निकाल लेना है और इसमें फिर हमें एक से देड़ या दो लिटर हमें दूसरा पानी थंड़ा वला डाल देना चाहिए ताकि हमारी जो आलू गरम है वो थंडी हो जाए और उसके बाद में हमें इसके सारे आलू के छिलके उतार लेना दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि ऐसी नई नई रेसेपी मैं डेली अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हूं जिसका की नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो चलिए मतलब हमारी जो आलू है सारी हमने यहां छील कर रेडी कर लिया है अब उसके बाद में हम लोग देखते हैं कि हमने जो साबुदाना फुलाने डाला है साबुदाना भी हमारा लगबग 4-5 घंटा हो चुका है और यह अच्छे से फुल चुका है मतलब साबुदाना हमारा बहुत अच्छा फुलना चाहिए बिल्कुल भी इसमें अंदर का जो कंड रहता है करक वाला वो नहीं रहना चाहिए मतलब बहुत अच्छे से फूल जाना चाहिए जैसे उंगली पे लेते हम लोग फिसल जाना चाहिए और उसके बाद हमें चलनी लेना है चलनी में सारे साबुदाने का पानी हमें छान लेना है पानी चानने के बाद में हमें आलू और साबुदाने को दोनों को एक साथ में हमें कर देना है दोनों को एक साथ में मिक्स कर देना है और उसके बाद में हमें जो एक छोटा सा जो हमारा जार कहना चाहिए जिसमें कि हम लोग मिरची अगेरे जैसे बारिक करते कोई भी सब्जी या फिर बड़े अगेरे बनाते हैं उसमें डालने के लिए तो इस तरीके का हमें जार लेना है और उसमें हमें थोड़ा थोड़ा आलू मतलब एक या दो आलू हमें डालना है और साथ में थोड़ा सा हमें इसमें साबुदाना है मतलब आलू और साबुदाना दोनों को डाल कर हमें इसको पेष्ट बनाना है इसका वाला साबुदाना और आलू का दोनों का इस तरीके से हमें घुमाते हुए अगर हम लोग तयार करते हैं तो हमारा जो पापड बनने वाला है वो बहुत ही साप्ट भी बनेगा और साथ में जो आलू अगरे और जो साबुदाना हमने डाला है वो बिलकूल एकदम एक जैसा हो जाएगा तो इसलिए हमें इस जार में ही अगर पापड बनाने के लिए हमें तयार करना है तो कच्चा साबुदाना है क्योंकि अगर हमारी आलू तो उबली भी है लेकिन साबुदाना कच्चा है इसलिए हमें साबुदाने को इस तरीके से बारिक करके डालना है वैसे अगर हम लोग mixer के जार में अगर पीसते हैं साबूदाना तो हमारा साबूदाना फुलने के बाद में भी पीसाता नहीं है मतलब बारिक नहीं होता है और अगर उसको पीसना है तो हमें पानी का उप्योग भी नहीं करना है तो इसलिए हमें इसी तरीके से हमें साबूदाना और आलू को मिक्स करना है वैसे आलू को हम लोग कीश कर भी बना सकते हैं किसनी से लेकिन मैंने आज आपको ये नया तरीका बताया है जिससे कि क्योंकि हमारा कच्चा साबूदाना है इसलिए अब हमें इसमें मसाले के लिए लेना है मिर्ची जीरा और काली मिर्च तीनों का हमें दरदरा सा पाउडर बना लेना है या हमें कूट लेना है या फिर हम लोग मिकसर के जार में एक दो राउंड घुमा कर हमें इसका पाउडर तैयार कर लेना है मिर्ची जीरा और काली मिर्चे का बस यह तीनों मसाला हमारा तैयार हो गया है और उसके बाद में जो हमने आलू को कीशके रखी है उसे हमें दुसरे एक कटोरे में डाल लेना है क्योंकि हमें मिलाना है सारे मसाले को इसमें तो हमने जो प्लेट लिया था वो प्लेट में नहीं मिल पाएगा इसलिए हमें बड़ा सा बर्तन ले लेना है और जो मसाले हमने पीस कर रखे है जीरा, मिर्ची और काली मिर्चे को तो बस इसमें हमें नमक डाल देना है स्वात के अनुसार और मिर्ची जो पाउडर हमने बना कर रखा है उसे हमें इसमें कर देना है हाथ से मिक्स हाथ से ही मिक्स होगा अच्छे से हमें इसे फेड़ते वे मिक्स करना है वैसे इसमें आलू अगेरे के या साबुदाने के दान बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि जिस मशिन से हमने इसको साप्ट किया है वो बहुत ही अच्छे से साप्ट हो चुके है और एक भी लंग सा नहीं रहेगा इसमें अच्छे से मीक्स करने के बाद में थोड़ा थोड़ा हमें एक कटोरे में निकाल लेना है ताकि जब भी हम लोग पापड बनाए तो हमारे हाद गंदे ना हो इसलिए हमें एक कटोरे में पहले ही निकाल कर इसे तैयार कर लेना है और इसे ढग कर रख देना है तब तक हम लोग दूसरी तैयारी कर लेते हैं तो ये देखे मैंने यहां निकाल कर रख दिया है ढग दिया है अब हमें इसमें पापड बनाने के लिए हमें एक पनी डालना ह अब हमें लेना है पूरी बनाने वाली मसीन, मसीन से भी बना सकते हैं और बेल कर भी बना सकते हैं या फिर प्लेट से भी बना सकते हैं जो भी आपको आसान लगे उससे आप बना सकते हैं मैं मसीन से बना रही हूँ क्योंकि फटा-फट जल्दी बनाना है मुझे इसलिए बस ह लगाते थेलो अगार तो इक भी पनाना है जादा लंबे समय तक हमे रखना होता है तो वो पापड हमारे खराब हो जाते है इसलिए हमें बार-बार तेल लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी बस हमें एक ही बार पहला पापड निकालने के लिए हमें तेल लगाना पड़ेगा और उसके बाद में आसानी से हमारे पापड निकल कर यहां रेडी हो जाएंगे क्योंकि पहला पापड जो कोई भी चीज रोटी हो या कोई भी चीज हो पहली बार बनाते हैं तो थोड़े से मतलब इधर उधर बन जाती है इसे प्रकार से पापड का भी रहता है और अगर आप चाहे तो दूसरी पन्नी का भी यूज कर सकते हैं जैसे साड़ी वगिरे की ज चंदा होगा और नहीं लोई बनाने की हमें जरूत है बच चम्मस से डालना है दबाना है और इस तरीके से हमें पतला सा पापड हमारा बनकर तयार हो जाता है और बिल्कुल तूटने का या फटने का बिल्कुल भी डर नहीं रहता है कई बार होता है कि हम लोग आलू के पाप जाएंगे बहुत जल्दी और आसान तरीके से बन जाते हैं तो दोस्तों बहुत ही simple सी recipe थी मेरी आज की आलू की और साबुदाने की पापड बनाने की क्योंकि अक्सर करके ऐसे पापड हमारे तूटते नहीं है फटते नहीं है और खाने में सबसे ज्यादा taste लगते है तो दोस्तों अगर मेरी recipe अगर आप लोगों को पसंद आई हूँ तो अपने दोस्तों को share करना बिल्कुल भी न भूले क्योंकि ऐसी रेशेपी बार बार हम लोगों को देखने को नहीं मिलती है तो यह देखिए हमने यहां पर चार घंटे के बाद में हमारे पूरे पापड यहां सुक कर रेडी हो गया उसके बाद में मैंने दो घंटे की से धूप भी दिखा दी है और अब हम लोग तल कर देखते हैं कि हमारे आज के पापड बने कैसे है तो यहां हमने कड़ाई में तेल डाल दिया बस एक पापड डाल दिया और यह देखिए बहुत बहुत ही यह में और स्वादिष्ट पापड दिख रहे और खाने में तो इसका जवाब भी नहीं है क्योंकि दोस्तों अगर आपने अगर आलो के पापड इस तरीके से अभी तक अगर नहीं बनाए हो तो एक बार जरूर ट्राई कीजिए क्योंकि बहुत ही सिंपल और मेरी यह खुद की अपनी रेसेपी है तो आज की रेसेपी कैसे लगी कमेंड करके जरूर बताईए तो च